Darshan Khare reporting live from Ekatvam Academy dot com और आज एक नोटिफिकेशन लॉन्च हुआ है। अ, नीचे हमारा Telegram चैनल का लिंक दिया है, उस चैनल के ऊपर हम वो नोटिफिकेशन पोस्ट कर देंगे। पर अभी अभी नोटिफिकेशन आया है तो मैं आपको उसके कुछ की हाईलाइट्स और की पॉइंट्स मेंशन कर दूं जो आपने सुनने चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल, मई 2024 से NEW SCHEME APPLICABLE होने वाला है। जैसे सबको पता है कि अभी फिफ्टींथ ऑफ जून के आसपास, अम, उसको अप्रूवल मिला था एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि फर्स्ट जुलाई को, अ, इंस्टीट्यूट ये नोटिफिकेशन लाएगी कि कौन, क्या सिलेबस और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स रहेंगे और क्या उसका मार्किंग रहेगा। सो, ऐसे सिचुएशन में, अ, इंस्टीट्यूट ने आज ही एक नोटिफिकेशन लॉन्च किया है जो इंस्टीट्यूट के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी APPLICABLE है, आप उसको भी विजिट कर सकते हो आई सी आई डॉट ऑर्ग के अंदर स्टूडेंट्स में अनाउंसमेंट सेक्शन में। अ, उसके अंदर मेंशन किया गया है कि NEW SCHEME ये APPLICABLE हो जाएगी, अ, और जो रजिस्ट्रेशंस है, की हाईलाइट्स कुछ इस प्रकार है, वो की हाईलाइट्स मैं अभी आपको मेंशन कर दूं प्रॉपरली। पहले तो सभी लोग ज्वाइन हुए हैं क्या, मुझे प्रॉपरली मेंशन कर दीजिए, और मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या, वो एक बार कमेंट करके बताइएगा प्लीज़, ठीक है। So good evening everyone, good evening Sanchit, Madhav, Kalash. So let's start without wasting a time. So first and foremost thing जो आपको पता होनी चाहिए, अ, मई 24 से न्यू सिलेबस APPLICABLE है। अ, सबसे पहले जो की हाईलाइट्स है, फाउंडेशन पे 4 सब्जेक्ट तो 4 ही रहेंगे, इंटर पे 6 सब्जेक्ट्स रहने के चांसेस है और फाइनल पे 6 सब्जेक्ट रहने के चांसेस है, पर अभी तक के, अ, ये चीज़ फाइनलाइज नहीं की गई है। तो आज जो नोटिफिकेशन आया है, आज जो नोटिफिकेशन आया है उसके अंदर कोई भी सब्जेक्ट डिस्कशन नहीं हुआ है, ना ही कोर्स डिस्कशन हुआ है। मेनली इसके की फीचर्स जो है वो अभी मैं बोल रहा हूं। पहला की फीचर है कि फर्स्ट जुलाई 2023 के बाद जो भी रजिस्ट्रेशंस होंगे, फर्स्ट जुलाई 2023 के बाद जो भी रजिस्ट्रेशंस होंगे वो NEW SCHEME में होंगे। ये सबसे पहला अपडेट है। मतलब फर्स्ट जुलाई के पहले जितने भी रजिस्ट्रेशन वो ओल्ड स्कीम के, फर्स्ट जुलाई के बाद सभी NEW SCHEME में रहेंगे। और जितने भी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं, मैं सबको मेंशन करना चाहूंगा कि आप NEW SCHEME के अंदर ही कृपया रजिस्ट्रेशन करें। ये फर्स्ट थिंग। दूसरा अपडेट ये है कि इंस्टीट्यूट ने डिक्लेयर किया है मई 2024 से APPLICABLE है, और उसके बाद में जिनको जॉब करना है, जो लोग जॉब करना चाहते हैं आफ्टर बीइंग सीए, उनके लिए 2 इयर्स की आर्टिकलशिप रहेगी, और जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं आफ्टर बीइंग सीए, उनके लिए 3 इयर्स का आर्टिकलशिप रहेगा, जो रफली इस नोटिफिकेशन से समझ में आ रहा है। सो जॉब करने के लिए 2 इयर्स एंड, uh, 3 इयर्स दैट इज, uh, फॉर जिनको प्रैक्टिस करना है। Uh, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का भी ड्यूरेशन इसके अंदर बढ़ाया गया है, जो आपको नोटिफिकेशन के अंदर ही डिटेल्स मिलेंगे। साथ में ये मेंशन किया गया है कि आर्टिकलशिप में आप जो स्टाइपेंड लोगे उसका स्टार्टिंग फर्स्ट ईयर का 4000 रुपीज रहेगा, सेकंड ईयर का 5000 एंड थर्ड ईयर का 6000। तो स्टाइपेंड का लेवल इंक्रीज किया गया है 4000, 5000, 6000 पे। ये चीज को आपको बड़े अच्छे से याद रखना है। साथ साथ में मेंशन किया गया है कि during this period of articleship आपको कोई भी एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। पर मुझे इस नोटिफिकेशन में ऐसा लगता है कि सेल्फ पेस असेसमेंट वाले जो सब्जेक्ट है, जिसके अंदर आई गेस इकोनॉमिक LAW भी आएगा फाइनल के लिए, वो सेल्फ पेस असेसमेंट के जितने भी सब्जेक्ट्स है वो आपको ड्यूरिंग आर्टिकलशिप कंप्लीट करने पड़ेंगे। ये इस नोटिफिकेशन से अपरेंटली लग रहा है, क्योंकि सेल्फ पेस असेसमेंट और स्टडीज वाले जो सब्जेक्ट है वो ड्यूरिंग आर्टिकलशिप ही आप कर सकते हो। तो ये चीज को आपने याद रखना है।
ठीक है। इन एडिशन टू दिस और हाईलाइटेड की पॉइंट्स आपको अगर देखने हैं तो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हो। मेंशन uh, ये किया गया है कि भाई वी आर एक्सपेक्टिंग कि 1 जुलाई को जो सी ए डे है उस दिन आपका सब्जेक्ट का अनाउंसमेंट होगा और कोर्स डिटेल का अनाउंसमेंट होगा, तो उसके लिए कृपया वेट कर लेते हैं। रफली तो हमें पता है फाउंडेशन 4 सब्जेक्ट, इंटर पे 6 और फाइनल पे 6 सब्जेक्ट्स। सो ये चीज़ को आपने याद रखना है। एडिशनली मैं आपको मेंशन करना चाहूँगा कि जितने भी लोग अभी ओल्ड रजिस्ट्रेशन करने की कोशिश कर रहे हैं वो कृपया रुक जाइए और 1 जुलाई के बाद जितनी भी नए रजिस्ट्रेशन है वो रखना। एडिशनली बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज होंगे कि सर हमें कोई एग्जाम्पशन आया है अलग-अलग सब्जेक्ट में ओल्ड स्कीम में, हमने ओल्ड स्कीम में कोई भी सब्जेक्ट दिए हैं उसके अंदर हम पास हुए हैं, एक ग्रुप दिया है उस ग्रुप के अंदर हम पास हुए हैं, तो क्या हम, अ, नए, अ, स्कीम में इनको क्लेम कर पाएंगे? तो इंस्टीट्यूट ने बोला है नोटिफिकेशन के अंदर कि हाँ, अगर आपके ओल्ड सिलेबस में कोई भी एग्जाम्पशंस है या कोई भी ग्रुप वगैरह आपने पास किया है तो नए स्कीम के अंदर आप क्लेम कर पाओगे और उसका एडवांटेज आपको मिलेगा। तो ये चीज़ को आपने बड़े अच्छे से याद रखना है कि आपके कहीं पे भी एग्जाम्पशंस और पासिंग वगैरह नहीं जाने वाले हैं। सो ये चीज़ को आपने याद रखना। डायरेक्ट एंट्री आप स्ट्रेट अवे ले सकते हो आफ्टर ग्रेजुएशन, जिसके लिए 55% का 60% आई गेस एक, अ, परसेंटेज इंक्रीज कंसिडर किया गया है। सो डायरेक्ट एंट्री के स्टूडेंट्स भी डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। पर डायरेक्ट एंट्री के स्टूडेंट पहले जो आर्टिकलशिप कर रहे थे फिर इंटर का एग्जाम दे रहे थे, वो माइट भी इस बार पॉसिबल होने के चांसेस नहीं है। पहले आपको डायरेक्ट इंटर का एग्जाम देना पड़ेगा, फिर ही आपका आर्टिकलशिप शुरू होगा। सो ये ओवरऑल सिचुएशन दिख रहा है। सो ये चीज़ को आपने बड़े अच्छे तरीके से याद रखिएगा। ये है ओवरऑल हाईलाइट्स। हालांकि नीचे मैं मेरे Telegram चैनल का लिंक दे रहा हूं, या आप इंस्टीट्यूट के साइट के ऊपर भी इसको चेक कर सकते हो, जिसके अंदर हम ये नोटिफिकेशन पोस्ट कर देंगे। सो आई होप सो कि की हाईलाइट्स आपको समझ में आए हैं। Let's wait for the first July and I hope so कि फर्स्ट जुलाई को हमारा प्रॉपर नोटिफिकेशन आ जाएगा with the subject details and syllabus. और उस कोर्स में रजिस्ट्रेशन कराए तो न्यू कोर्स में शिफ्ट कर सकते हैं क्या? ज़रूर इसका ऑप्शन मिलेगा। एंड ऑब्वियस सी बात है अंकित कि न्यू कोर्स में आप शिफ्ट कर पाओगे, ज़रूर कर पाओगे। रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गया है तो आपको न्यू कोर्स में ही करना चाहिए बेटा स्नेहल, ये चीज़ को मैं आपको मेंशन करना चाहूँगा, ठीक है। ये आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। मई 24 में जो फाउंडेशन करने वाले हैं उनको नई स्कीम ही APPLICABLE होगी, नए सब्जेक्ट से APPLICABLE होगी, पर उनके सब्जेक्ट कंटेंट में एज सच कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाला है, ठीक है। अ, सर LAW लेक्चर मिस कर रहे हैं तो हम जुलाई में ट्राई कर रहे हैं, जुलाई फर्स्ट वीक से हम रिविजन, अ, लेना शुरू कर देंगे चैप्टर वाइज, ठीक है। हम्म, चलो बहुत बढ़िया। पैरेलल अटेम्प्ट का अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। वी आर एक्सपेक्टिंग कि भैया कोई भी ट्रांजिशन नहीं चलेगा और ओल्ड स्कीम टोटली बंद की जाएगी और पूरे के पूरे जो एग्जाम्स होंगे वो नए स्कीम में होंगे, ये एक्सपेक्टेड है, but still wait for first July, ये हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अ, नवंबर 23 पे कोई भी असर इसका नहीं होगा, नवंबर 23 में ओल्ड कोर्स ही चलेगा। LAW में क्या चेंजेस है वो अभी तक सिलेबस डिक्लेयर नहीं हुआ है, let's wait for first July, उसके बाद ही पता चलेगा, ठीक है। सो, बस ये छोटा सा वीडियो है, नियरली 5-7 मिनट का। आई होप सो कि की हाईलाइट्स मैंने बोल दिया है। अगर आपको कुछ और लगता है तो आप कृपया कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, आपकी कोई क्वेरी है तो वो उसको हम सॉल्व करने की जरूर कोशिश करेंगे। Thank you so much for watching this video. This is DARSHAN KHARE signing out. Good day, God bless you.